कि अब हैं कि जादतर लोगों को खाना खाने के बाद सौफ खाना अब डिलिद पत्वन पता है। अगर आपने गौर्ड किया हुँ तो आप देखा हुआ कि जब आप रेस्टोरेंट ने किसी डिस्क ओर करते हैं तो जब आपको होजन सर्फ किया जाता है, और आप होजन कर लेते हैं, तो इसके बाद बिलिंग की बारी आती है। ऐसे में आपको डिलीधडरी वो आए, एक बिल्च सौफ देता है, जिसके साथ वो सौफ भी लेके आता है। वो ऐसा है किया जाता है क्योंकि Soft हमारी सेहिन के लिए बहुत फाइदे मन दोता है हम खाना खाने के बाद आगर Soft का सीवन करती है तो हमारे शरी को बहुत सारे फाइदे मिल चाते है इसका सीवन करने से खाना अच्छे से सहता है और सासों की दुरदंद भी दूर हो जाती है अगर आप रोजाना सौफट के पानी का स्रेवन करती है तो यह एक आउसनी के रूप में सरीर की बमारियों को और पहशानी को डूर करने में मदद करता है जी हाँ नेवित रूप से खाली पेट सौफ का पानी पीने से वजन असान से कम हो जाता है और अपने वजन को कम करने के लिए आप रोजाना अस्पेसाली बेट में एक दिला सौफ का पानी जो चमच सहित के साथ मिला करती हैं इससे आपको फाइदा मिलेगा वहीं सौफ में भरपूर मात्रा में इंटियोक्सिडेंट्स मोजूद होते हैं जो सरीर को कैंसर जैसी पतरनाग बिबारी से लड़ने की चमता प्रदान करते हैं वहीं रोजाना सौफ का पानी पीने से प्रस्ट कैंसर लंग कैंसर और अगी किसी तरह की कैंसर से पचाव होता है यही नहीं अगर आपको कब्ज की समस्या है तो रोजाना सुलैखारी पेट में सौफ का पानी पीने से पेट दर्ग कब्ज और बाचन संबंदी समस्याएं दूर लोग पुल जाती है। तो ये वो बड़े पायदे थे सॉफ के पाई को जो आप अगर अपने जीवन में सेवन करते हैं तो आपको इन सबहीत समस्याओं से चान में और आप अपनी बिमारे यह करें । कि इसमें आप तो चमच सहद जरूर मिला लें ऐसा करने से आपको कई समस्याओं से तो निजात मिलेगा ही और आप अपने आग को अलग तरह क्या एहसास भी वहसूस कर पाएंगे तो हमारे द्वारा बताई गए इस जानकारी को आप अमल जरूर करें और अपने जीवन में उतारें क्यूरियन हेल्डेक्स के रिपॉर्ट